हेलो बच्चों, मैं हूं अंकिता। आज हम करने जा रहे हैं Class 9th chapter 10 gravitation. हमने प्रीवियस video में पढ़ा था up to free fall conditions. अब हम पढ़ेंगे Mass And Weight के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं मास क्या होता है। किसी भी बॉडी का जो मैटर कंटेन्ड होता है inside the body, that is known as the mass. तो चलिए जानते हैं, the mass of a body is a quantity of matter contained in it. जो किसी बॉडी में जो मैटर कंटेन्ड रहता है उसी को हम उसका मास बोलते हैं। मास एक स्केलर क्वांटिटी है जिसकी एसआई यूनिट केजी और सीजीएस यूनिट ग्राम होते हैं। मास बेटा कांस्टेंट रहता है, चाहे आप अर्थ पे हैं, चाहे आप स्पेस में चले जाएं, चाहे आप मून में चले जाएं, कहीं भी चले जाएं, आपका जो मास है वो सेम रहता है, because mass gravity के ऊपर डिपेंड नहीं करता। Does not change from place to place, place to place ये चेंज नहीं होता। Mass of a body can never be zero, mass body का कभी भी जीरो नहीं हो सकता। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम स्पेस में चले जाते हैं तो वहाँ ग्रेविटी नहीं होती, तो वहाँ आपका वेट जीरो होता है, लेकिन मास कुछ ना कुछ रहता है, आपकी वैल्यू कभी मास की चेंज नहीं करती। नेक्स्ट आता है वेट क्या होता है। वेट एक फोर्स है जो अर्थ का सेंटर की तरफ, या ये बोल सकते हो अर्थ अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है हर बॉडी को, तो वो क्या लगाती है, फोर्स लगाती है। वही फोर्स क्या बन जाती है, वेट बन जाती है। अब देखिए, the force with which an object is attracted towards the centre of earth is called the weight of the object. हमें पता है F equals to क्या होता है, ma। अगर हम अर्थ के केस की बात कर रहे हैं तो A किसके इक्वल होता है, G के, तो A की जगह क्या लग जाएगा, G लग जाएगा, तो F equals to mg। और फोर्स किसके इक्वल होती है, हमने अभी पढ़ा, जो अर्थ ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगाती है वो किसके इक्वल होती है, वेट ऑफ the object के इक्वल होती है। जितनी फोर्स लगेगी उतना हमारा वेट होगा। तो हमारे पास फोर्स किसके इक्वल है, वेट के इक्वल है। तो हमारे पास F की जगह क्या आ जाएगा, W, W is equals to mg। यानी कि वेट किसके ऊपर डिपेंड करता है, ग्रेविटी के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अगर ग्रेविटी जीरो तो वेट भी जीरो, लेकिन जो हमारा मास है वो कभी जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि मास कभी भी ग्रेविटी के ऊपर डिपेंड नहीं करता। अब इसके यूनिट्स क्या होते हैं, क्योंकि वेट किसके इक्वल है, फोर्स के इक्वल, तो फोर्स के यूनिट होता है न्यूटन, तो हमारे वेट के यूनिट्स भी क्या होंगे, न्यूटन होंगे। उसके बाद आते हैं जो ये डिपेंड करता है ग्रेविटी के ऊपर, यानी कि जी के वैल्यू के ऊपर, ये जीरो हो सकता है। और ये क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। अब चलिए जानते हैं कुछ न्यू कॉन्सेप्ट्स। जैसे आपने फोर्स के बारे में पढ़ा। ठीक है बेटा, फोर्स के यूनिट क्या होते हैं? न्यूटन। फोर्स के यूनिट होते हैं न्यूटन। आपको पता है फोर्स का फॉर्मूला होता है F equals to ma। Force के SI units क्या होते हैं? SI units है फोर्स के न्यूटन। अगर आपसे पूछ लिया जाए 1 न्यूटन कितने के इक्वल है, तो 1 न्यूटन फोर्स क्या है? 1 न्यूटन। मास क्या होता है? 1 kg और एक्सेलरेशन क्या होता है? 1 metre per second square. Acceleration होता है metre per second square. Mass होता है kg, force होता है 1 न्यूटन, यानी कि 1 न्यूटन किसके इक्वल है? 1 kg into 1 metre per second square. ये नोट डाउन कर लीजिए। और अगर आपसे पूछ लिया जाए CGS units क्या होते हैं, CGS units of force, तो फोर्स के CGS unit होते हैं डाइन। और अगर आपसे पूछ लिया जाए 1 डाइन कितने के इक्वल होगा, तो 1 डाइन न्यूटन को डाइन में और kg को ग्राम में, मीटर को सेंटीमीटर में, सेकंड को सेम सेकंड्स में ही। तो ये हमारे CGS unit हैं डाइन, किसके? फोर्स के। और 1 डाइन में कितने ग्राम सेंटीमीटर, तो this. I hope यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ पे एक और चीज पढ़ेंगे हम लोग कि 1 न्यूटन में कितने डाइन होते हैं। Convert 1 newton into dyne. अब देखते हैं बच्चे, देखिए हमने अभी पढ़ा F equals to ma। SI unit में 1 न्यूटन किसके इक्वल है? 1 kg multiply 1 metre per second square. अब देखिए 1 kg को अगर ग्राम में कन्वर्ट करना है तो 1000 से मल्टीप्लाई करते थे, मीटर को सेंटीमीटर में करना है तो 100 से मल्टीप्लाई पर सेकेंड स्क्वायर। अब बेटा 1000 ग्राम 100 सेंटीमीटर, 1000 3 जीरो ये 2 जीरो ये, टोटल हो गया 5 zeros, gram centimetre per second square. तो 1 न्यूटन 10 की power 5 gram centimetre per second square. तो ये अभी हमने पढ़ा था, ये किसके इक्वल था? डाइन के इक्वल था। तो 1 न्यूटन में 10 की पावर 5 डाइन होते हैं। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं comment सेक्शन में। अब देखिए एक और चीज़ हम पढ़ेंगे। हमारे पास दो तरह के यूनिट्स होते हैं। एक हम SI units की बात कर सकते हो या आप फोर्स के यूनिट्स की बात कर सकते हो। फोर्स के यूनिट्स दो तरह, कितने तरह के यूनिट्स होते हैं?
हमारे पास
हमारे पास टू टाइप्स के यूनिट्स होते हैं। फर्स्ट टाइप बेटा क्या कहलाती है? Absolute unit. और दूसरी टाइप बेटा क्या कहलाती है? Gravitational units.
अब बेटा आपके पास Absolute यूनिट में क्या लिखेंगे? Absolute यूनिट में आप लिख सकते हैं 1 kg weight. 1 kg weight किसके इक्वल है? 9.8 न्यूटन के। और अगर ग्रेविटेशनल के बारे में पूछा जाए 1 ग्राम वेट किसके इक्वल है? 980 डाइन के। अब बेटा यहाँ देखिए, अगर आपको ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि 1 kg wait को ग्राम वेट में कन्वर्ट करने के लिए, convert 1 kg weight into gram weight. तो देखिए बेटा 1 kg weight किसके इक्वल होगा? अभी हमने पढ़ा 9.8 न्यूटन। सो बेटा 9.8 न्यूटन, न्यूटन को अगर हमने अभी डाइन में कन्वर्ट किया तो 1 न्यूटन में कितने डाइन थे? 10 की पावर 5 डाइन। तो मतलब न्यूटन की जगह मैं क्या लिख सकती हूँ? 10 की पावर 5 डाइन लिख सकती हूँ। तो मेरे पास कितना आया? ये पॉइंट अगर मैं ओपन कर देती हूँ, 10 की पावर 5, एक 0 से एक 0 कट गया तो पावर आ गई 4। तो मेरे पास क्या आ गया? एक 0 मैं इसको दे देती हूँ 980, एक 0 इसको दे दिया तो 980 बन गया और इसकी पावर रहेगी 3। इसकी पावर 4 थी, एक 0 मैंने इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास पावर रहेगी 3 डाइन। अब 980 बच्चे, हम 980 डाइन 10 की पावर पहले लिख लेते हैं, मल्टीप्लाई 980 डाइन। अभी हमने पढ़ा था 980 डाइन किसके इक्वल था? ग्राम वेट के। तो 10 की पावर 3 और ये आ गया ग्राम वेट। तो 1 kg wait किसके इक्वल था? 10 की पावर 3 ग्राम वेट के इक्वल। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं और एग्जाम में ये आपको पूछे जा सकते हैं। अब देखिए बेटा, हमें इतना पता है कि अर्थ जो है वो परफेक्ट स्फीयर नहीं है, उसका रेडियस इंक्रीज करता है as we go from pole to equator. यानी कि हम ये बोल सकते हैं ये हमारी अर्थ है, अर्थ का इक्वेटर, ये क्या होता है? इक्वेटर, और ये क्या होता है आपका पोल। यहाँ से रेडियस कम है, यहाँ से रेडियस ज़्यादा है। As you know elliptical shape की है आपकी अर्थ, लाइक इस तरह से, ये ज़्यादा होता है, ये कम होता है, यानी कि RE और ये RP, यहाँ से यहाँ RP और RE। अगर मैं मान के चलूँ RE क्या होता है? ग्रेटर होता है RP से, यानी कि रेडियस एट the equator क्या होता है? ज़्यादा होता है पोल से। हमने एक चीज़ पढ़ी है, वो क्या है? G is equals to GM by R का स्क्वायर। अगर मैं इक्वेटर की बात करूं इक्वेटर की बात करूं तो मेरे पास इक्वेटर पे रेडियस क्या होता है, ज़्यादा, मोर रेडियस। अगर ये मोर है तो ये क्या होगा, लेस। तो मैं इक्वेटर पे हमारी ग्रेविटी क्या होती है, लेस होती है। On equator gravity is less, gravity is less. और अगर मैं बात करूं पोल पे तो GM by RP square, तो मेरे पास पोल पे रेडियस क्या होता है, कम होता है, लेस होता है, कम होता है, तो ग्रेविटी क्या होगी, ग्रेविटी ज़्यादा होगी। तो पोल पे ग्रेविटी क्या होती है, ज़्यादा होती है। On pole gravity is more. I hope यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। अगर आपको video में कोई भी डाउट है तो आप comment सेक्शन में comment करके बता सकते हैं, और अगर आपको कोई और टॉपिक पढ़ना है तो आप वो भी comment सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। Thanks for watching my video.